अगर आपका कुछ मीठा खाने का मन है या फेस्टिवल के लिए कुछ स्वीट्स बनाना चाहते हैं तो इसे बनाइए। बहुत ही टेस्टी और क्विक caramel rice kheer. Video को अंत तक देखिए और अगर रेसिपी अच्छी लगे ना तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। caramel rice kheer बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक तिहाई कप चावल ले लिए हैं। अब इसमें साफ़ पानी डालकर इसे कम से कम तीन से चार बार अच्छे से धो लीजिए। जितना भी एक्स्ट्रा स्टार्च है ना वो सारा पानी में निकल जाएगा। उसके बाद इसमें हम साफ़ पानी डालेंगे और इसे ढककर रख देंगे साइड में। इस तरीके से अगर पानी में सोख करके रखेंगे ना तो हमारे चावल बहुत जल्दी पक जाएंगे। अब दूसरे पैन में मैंने घी गरम कर दिया है और इसमें हम स्प्रेड कर लेंगे एक चौथाई कप चीनी। फ़िलहाल गैस का जो फ्लेम है ना उसे मीडियम रखिएगा। यहाँ पे हम चीनी को कैरमलाइज़ करेंगे। अगर आप एकदम लो फ्लेम रख देंगे ना तो तो एकदम अरसा लग जाएगा इसे कैरमलाइज़ होने के लिए। इसे स्टार्टिंग में आप मीडियम फ्लेम रखिए और जैसे ही ब्राउन कलर होने लगे ना फ्लेम को लो कर दीजिए। तो यहाँ पे हमारा जो कैरमल है ना वो रेडी है। अब हमने जो राइस को भिगो के रखा था ना पानी में, उसका पानी फेंक देंगे और चावल को डाल देंगे पैन के अंदर। अब लो फ्लेम पर ही चावल को हम रोस्ट कर लेंगे इस कैरमल और घी के साथ कम से कम एक मिनट के लिए। अगर आपको ऐसा लगे जिस स्पून से आप चला रहे हैं उसमें चिपक गया है कैरमल और चावल तो डरिए मत, बाद में जैसे ही हम मिक्स करेंगे ना वो अपने आप उसमें निकल जाएगा। अब हम इस पैन में ऐड करेंगे दो कप दूध, यानी कि 500 सौ एम एल के आसपास दूध लिया है। आप चाहे तो गाय का दूध ऐड कर सकते हैं या फिर जो फुल क्रीम मिल्क आता है ना वो भी चल जाएगा। दूध को मैंने पहले से बॉईल करके नहीं लिया है, लेकिन अगर आपके पास उबला हुआ दूध रखा है वो भी डाल सकते हैं। अब मैं इस पैन को ढक दूंगी और इसे मीडियम फ्लेम पर पका लूँगी लगभग 10 मिनट के लिए। तब तक हमारा जो चावल है ना वो भी अच्छे से पक जाएगा। आप चाहे तो दो विसल इसे प्रेशर कुक भी कर सकते हैं और जल्दी काम हो जाएगा। मैंने साइड में एक बड़ा चम्मच घी ले लिया था, उसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट्स काट कर रोस्ट करके इसमें डाल दूंगी मैं। साथ ही डाल दिया है तीन बड़े चम्मच चीनी। चीनी की मात्रा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, या फिर चीनी की जगह अगर कंडेंस मिल्क हो ना आपके पास वो भी डाल दीजिए, उससे बहुत अच्छा क्रीमीनेस आता है। साइड्स में जितना भी चिपक गया है ना खीर, उसे अच्छे से स्क्रेप आउट करके ले लीजिए। हमारा जो खीर है ना वो ऑलमोस्ट यहाँ पे डन है, बस एक मिनट और इसे पका लेंगे। लास्ट में टेस्ट को और भी ज़्यादा बढ़ाने के लिए मैंने डाल दिया है एक चम्मच इलायची पाउडर। मिक्स कर दीजिए, गैस का फ्लेम ऑफ कीजिए और आपका खीर रेडी है।
आप चाहे तो इसे गर्मा गर्म एंजॉय कीजिए या फिर नॉर्मल टेम्परेचर आने पर फ्रिज में रख दीजिए और ठंडा ठंडा खाइए। आप इस रेसिपी को कब ट्राई करेंगे? त्यौहार पर या फिर मेहमान आने पर या फिर ऐसे ही कुछ मीठा खाने का मन करे, ज़रूर बताइएगा। साथ ही अगर रेसिपी अच्छी लगी हो ना तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। बेल आइकन को क्लिक करना भूलिएगा नहीं। Thanks for watching. Bye.